नमस्कार, आप Exam Tour देख रहे हैं। थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, बहुत ही बेआवर डाटा है। यदि इस बात को मान लेते हैं, ये बात समझ लेते हैं, तो आपको समझ में आ जाएगा कि ना ही चाचा प्रधानमंत्री बने और ना ही भतीजा मुख्यमंत्री बने, जो जहां थे वहीं हैं। लेकिन बिहार के विद्यार्थी को ये लोग इतना परेशान किए, बिहार के विद्यार्थी को ये लोग ऐसे गर्त में डाले कि जीवन भर यदि बात किया जाए तो अब बिहार के विद्यार्थी उभर नहीं सकते हैं। अच्छी बात है, कहीं से आप लाइए, कोई दिक्कत नहीं है, बाहर के भी बच्चे आए, कोई समस्या नहीं है, लेकिन एक लिमिट होता है। आपके घर में यदि खाना नहीं है, आपके रिलेटिव कोई आ जाए, खिलाएंगे, अच्छा से स्वागत करेंगे, कोई समस्या नहीं है। लेकिन हम भी थोड़ा सा मजबूत रहेंगे, बाजार जाने लायक रहेंगे, सब्जी लाने लायक रहेंगे, तब ना अगला दिन अतिथि का सेवा करेंगे। मेरे पास भी, मेरे शरीर में भी क्षमता रहेगा तब तो करेंगे। ये थोड़ा सा समझिएगा, ये डाटा क्या है। इस डाटा की पुष्टि मैं नहीं कर रहा हूं, लेकिन जिस तरीका से ऑफिशियल दिया गया है और ये बताया जा रहा है कि RTI के थ्रू मांगा गया है और ये डाटा आया है, तो इस बात पर जरूर आपको सहमत होना चाहिए और बात को जरूर समझना चाहिए। इस तरीका का कोई भी डाटा आएगा तो और आगे मैं बताऊंगा और आपको भी मालूम होगा कि बहुत सारे शिक्षक Exam Tour के माध्यम से ये डिमांड करते रहे कि कम से कम ये जारी कीजिए कि TRE 1, TRE 2 का जो सिलेक्शन हो चुका है उसमें बिहार राज्य के कितनी महिला हैं, बाहर से कितनी महिला का सिलेक्शन हुआ है, बिहार के कितने पुरुष का सिलेक्शन हुआ है, बाहर के कितने पुरुष का सिलेक्शन हुआ है, बाहर से कितने लोगों का सिलेक्शन हुआ है, बिहार के कितने लोगों का सिलेक्शन हुआ है, इन सारे चीज को डाटा को जारी करना चाहिए। ये अभी भी डिमांड है बच्चे को, कम से कम एक बार पेपर में दे दिया जाता, एक ऑफिशियल साइट पर दे दिया जाता। जिस तरीका से कहीं चले जाइए, लगातार तेजस्वी प्रसाद यादव जी के द्वारा बताया जा रहा है कि 17 माह में मैं इतना कर दिया, उसका जीता जागता एग्जाम्पल है, आप देख सकते हैं। नीतीश कुमार बोल रहे हैं कि मैं ही जॉब दिया, क्या आप लोग दिए? आप तो उस समय प्रधानमंत्री के बनने के लिए उतावले थे और इस समय के विपक्ष के नेता मुख्यमंत्री बनने के लिए अग्रसर थे, लेकिन आप जहां हैं वहीं रह गए, वो जहां हैं वहीं रह गए, लेकिन विद्यार्थी का भविष्य आप दोनों चौपट कर दिए। इसमें कहने में किसी भी प्रकार का किसी को गुरेज नहीं होना चाहिए, ये सच्चाई है। आप इसको देख सकते हैं, समझ सकते हैं। थोड़ा सा दिखाई नहीं दिया होगा क्योंकि ये स्क्रीनशॉट है। आगे आइए, इसको मैं समझाता हूं और जानने का प्रयास कीजिएगा। दिया गया है सूचना का अधिकार, RTI मार्कर आप देख सकते हैं। विषय में दिया गया है सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के अंतर्गत वांछनीय सूचना उपलब्ध कराने के संबंध में, यानी कि संबंध में सूचना उपलब्ध कराया जाए। यहां दिया गया है महाशय, बताया जा रहा है उपयुक्त विषय आपके सूचना आवेदन प्रपत्र क के संदर्भ में निर्देशानुसार सूचित करना है कि यहां पे देखिए मांगी गई सूचना के संदर्भ में विज्ञापन संख्या, यानी कि विज्ञापन संख्या 26 2023, ये देखिएगा समझिएगा, 26 2023 के अध्यापक नियुक्ति प्रतियोगी परीक्षा में दिनांक 18/10/2023 को प्रकाशित वर्ग एक से पांच जनरल के परीक्षा फल के बारे में पूछा गया और ये मांगा गया। इसमें जरा समझिएगा, जरा जानिएगा, जरा सब कुछ जानिएगा। ये बहुत सारा वायरल हो रहा है, बहुत सारे बच्चे लगातार डिमांड कर रहे थे कि इस पर आप वीडियो बनाइए, तो मैं सोचा क्यों ना इस पर एक वीडियो बना दिया जाए। ये डाटा मैं मान रहा हूं जो दिया गया है, इसकी कितनी सच्चाई है मैं पुष्टि नहीं कर रहा हूं, लेकिन आयोग का यह कर्तव्य बनता है, बिहार सरकार का कर्तव्य बनता है। वर्तमान समय में विपक्ष के नेता माननीय तेजस्वी प्रसाद यादव होने के नाते ये डिमांड करें कि कितना बहाली की गई, कितना स्टूडेंट बाहर से अदर स्टेट के आए, कितना स्टूडेंट बिहार के बच्चे को जॉब मिला और बिहार के बच्चे को जॉब मिला उसमें कितना पुरुष है कितना महिला है, इस बात की जानकारी होनी चाहिए। ये सार्वजनिक करना चाहिए ताकि सभी को इस बात को जानकारी हो जाए। जो आप लोग आए दिन लगातार कर रहे हैं कि हम दस लाख दे दिए तो हम पांच लाख दे दिए तो हम चार लाख दिए थे तो हम सत्रह माह में ये रिकॉर्ड कर दिए, इसकी आप जो बता रहे हैं दोनों व्यक्ति उसकी सच्चाई आनी चाहिए जनता के नजर में। यहां पे देखिए, अब साफ तौर पर बताया गया है कुल चयनित पुरुषों की संख्या, यहां पे बताया जा रहा है सेवन नाइन और ये फोर नाइन, कुल चयनित पुरुष की संख्या। आगे आइए, कुल चयनित महिला की संख्या यहां पे बताया जा रहा है सत्रह seven eight five sorry nine five, यानी कि सत्रह हजार सात सौ पंचानवे बताया जा रहा है। आगे दूसरे राज्यों से कुल चयनित पुरुष की संख्या यानी कि उनचालीस जीरो नौ, यानी कि उनचालीस सौ नौ
अरे भाई पेड कोर्स खरीद के थक चुके हैं आप, तो आ जाइए ऑफिसर्स एकेडमी के यूट्यूब चैनल पर। जी हां, ऑफिसर्स एकेडमी पूरी तैयारी करा रहा है फ्री में, यूट्यूब चैनल पर क्वालिटी कंटेंट दे रहा है चौबीसों घंटे लाइव। अभी सब्सक्राइब कीजिए, अभी साथियों, अभी सर्च कीजिए TheOfficersAcademy, जुड़िए हमारे साथ और तैयारी कीजिए पूर्णतः फ्री।
बताया जा रहा है। आगे आइए, दूसरे राज्यों से कुल चयनित महिलाओं की संख्या दस हजार एक सौ बारह बताया जा रहा है, दस हजार एक सौ बारह। जरा जरा सोचिए, यहां पे जो बताया जा रहा है कुल चयनित पुरुष की संख्या सेवन नाइन फोर नाइन यानी कि आठ हजार के आसपास, कुल चयनित महिलाओं की संख्या सत्रह हजार सात सौ पंचानवे, दूसरे राज्यों से कुल चयनित पुरुष की संख्या यानी कि उनचालीस सौ नौ, चार हजार में आ, कम, दूसरे राज्यों से चयनित महिलाओं की संख्या दस हजार एक सौ बारह। यानी कि ये लगातार चल रहा था कि क्या जनरल में, जनरल महिला में पुरुष वहां की महिला को शामिल किया गया है या नहीं, इसका भी डिमांड चल रहा था। अतुल सर से लोग लगातार मांग रहे थे, आयोग से लोग डिमांड कर रहे थे, शिक्षा विभाग से डिमांड कर रहे थे, कहीं से नहीं दिया गया। अभी भी मैं हाथ जोड़ के विनती कर रहा हूं कि कम से कम अभी भी ये डाटा आप लोगों को सार्वजनिक कर देना चाहिए कि जो BPSC TRE one, TRE two में जो ज्वाइनिंग हुआ है उसमें कितना बिहार के बच्चे कार्यरत हैं, कितना बिहार के बाहर से बच्चे हैं, यदि बिहार के जो बच्चे हैं उसमें से कितना महिला है, किस कैटेगरी से कितना है, ये भी थोड़ा प्रकाशित कर देते, और बाहर से जो महिलाएं हैं वह कितना है। क्योंकि आप जानते हैं सब लोग देता है, बिहार के बच्चे भी यूपी में जाते हैं एग्जाम देने, बिहार के बच्चे भी राजस्थान में जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आप दिए कोई समस्या नहीं। लेकिन जब आप दिए तो पाँच परसेंट दे देते, दस परसेंट दे देते, जिस तरीका से वहां मिलता है वहां दे देते। लेकिन ये जो आप किए वो बिहार के भविष्य के निर्माण में सही आप काम नहीं किए। जो आप लगातार ढोल पीटते आ रहे हैं कि मैं यूथ था, मैं नौकरी की बात करूंगा, लेकिन ये डाटा के अनुसार तो नौकरी की बात नहीं लग रहा है। इस तरीका से यदि हुआ है तो ये बहुत ही निंदनीय विषय है। बिहार के बच्चे दर दर की ठोकर खा रहे हैं और जिनको BPSC का फुल फॉर्म नहीं मालूम है वह पढ़ाने जा रहे हैं, जिनको बिहार के मुख्यमंत्री कौन है वह मालूम नहीं है वह पढ़ाने जा रहे हैं, जिनको इतना भी नहीं मालूम कि बिहार में कितने जिला है वह पढ़ाने जा रहे हैं। जरा इस पर भी विचार किया जाए। और BPSC ने बहाली ली है, ईओयू जिस तरीका से लगातार खुलासा कर रही है, कितना प्रश्न उठ रहा है, आप जरा विचार कीजिए। और जो भी व्यूअर देख रहे हैं मैं उनसे कहूंगा कि कमेंट सेक्शन में आप क्या चाहते हैं, आप इस डाटा के बारे में क्या सोचते हैं, आप इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं, कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करके बताएं। यदि यह डाटा सही होता है तो बहुत सारे लोगों के दिल पर कितना गहरा आघात लगेगा, जरा सोचिए। अब मैं एक बार फिर से कह रहा हूं, मेरी मजबूती आप हैं। आप यदि चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो मुझे मजबूती मिलती है। तो मैं ये हमेशा से कहता हूं, कम से कम जो नहीं सब्सक्राइब किए हैं वह जरूर सब्सक्राइब करें, ताकि आपके बात को मैं और आगे तक पहुंचाऊं, आपके बात को मैं और गहराई से उठाऊं, आपकी बात को मैं और मजबूती से उठा सकूं, ताकि आपका कल्याण हो सके। इन सारे डाटा पर आपका क्या विचार है कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिए। फिर से मैं हाथ जोड़कर विनती करता हूं, यदि आप Exam Tour पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लोगों में शेयर करें। जय हिंद।